Welcome back friends in our youtube channel Unique Life Sciences and today we will study about the vitamins. देखो vitamins के बारे में सभी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आज हम vitamins के बारे में पूरी डिटेल से स्टडी करेंगे जिनके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इंट्रोडक्शन। देखो सबसे पहले जानते हैं कि vitamins क्या होते हैं। देखो vitamins are organic compound required by the body in trace amount of to perform specific cellular function. देखो vitamins क्या होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं और ये कंपाउंड क्या होते हैं, बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में हमारी बॉडी को आवश्यक होते हैं। The requirement of given vitamin depends on the organism, not all vitamins are required by all organism. अब देखो जो vitamin होता है, कोई भी एक स्पेसिफिक vitamin है, अब उसकी requirement organism to organism depend करती है। ऐसे नहीं है कि सारे vitamin सभी जीवों के लिए आवश्यक होते हैं, अब सभी जीवों के लिए अलग-अलग vitamin की आवश्यकता होती है। Vitamins are not synthesized by humans, therefore must be supplied by the diet. अब जो vitamins होते हैं उनका ह्यूमन बॉडी में सिंथेसिस नहीं होता है, इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, उनको डाइट में लेना पड़ता है, जो अपने भोजन में vitamins का होना आवश्यक है। Vitamin can be classified according to their solubility and their function in matter. यदि vitamins का क्लासिफिकेशन करें तो इनको हम उनकी सोल्यूबिलिटी, इनकी घुलनशीलता के आधार पर और उनके फंक्शंस के आधार पर इनको क्लासीफाई कर सकते हैं। Vitamins में भी वाटर सोल्यूबल और फैट सोल्यूबल। Vitamins क्या होते हैं, वाटर सोल्यूबल हो सकते हैं यानी जल में घुलनशील, एंड फैट सोल्यूबल यानी वसा में घुलनशील। तो दो प्रकार के vitamins हो सकते हैं। तो अब देखते हैं इसके क्लासिफिकेशन के बारे में। तो देखो दो प्रकार से क्लासिफिकेशन किया गया है vitamin का, एक तो water soluble vitamins और दूसरे हैं fat soluble vitamins. Water soluble vitamins का मतलब ऐसे vitamins जो जल में घुलनशील होते हैं उनको water soluble vitamins कहते हैं। तो यहाँ पर नौ प्रकार के vitamins है जो कैसे हैं, वाटर सोल्यूबल है। डायरेक्टली हम उनको क्या कहते हैं, दो ही प्रकार के होते हैं, बी एंड सी। तो अब यहाँ पर जो बी प्रकार, जो बी vitamin बी है उसके आठ प्रकार हैं यहाँ पर। तो vitamin बी के आठ प्रकार हैं और लास्ट में है vitamin सी। तो टोटल नौ प्रकार के vitamin होंगे जो कैसे होते हैं, water soluble vitamin. और यहाँ पर दूसरा देखो तो फैट सोल्यूबल vitamin. तो फैट सोल्यूबल vitamin किसे कहते हैं, जो वसा में घुलनशील होते हैं। तो यहाँ पर चार प्रकार के vitamin कैसे होते हैं, फैट सोल्यूबल होते हैं। यहाँ पर देखो इनके नाम देख लेते हैं। Vitamin फर्स्ट है vitamin B one. B one का जो chemical नेम है उसको वो है थायमीन।
vitamin बी टू जिसका chemical नेम है राइबोफ्लेविन, vitamin बी थ्री जो है नियासिन, vitamin बी फाइव जिसको कहते हैं pantothenic acid, vitamin B six जिसको कहते हैं पायरिडॉक्सिन, vitamin बी सेवन और vitamin बी सेवन को vitamin एच भी बोलते हैं और जिसका chemical नाम है बायोटिन, vitamin बी नाइन जिसको फोलिक एसिड भी कहते हैं और vitamin बी ट्वेल्व जिसको साइनोकोबालामिन या कोबालामिन भी कहते हैं। Vitamin सी, vitamin सी का chemical नाम क्या है? Ascorbic acid. यहाँ पर फैट सोल्यूबल vitamin देखें तो vitamin ए हो गया जिसका chemical नाम क्या है? रेटिनॉल, vitamin डी जिसको कहते हैं कोलकैल्सिफेरोल और vitamin ई जिसको बोलते हैं टोकोफेरोल। लास्ट चौथा है जो vitamin के जिसको हम बोलते हैं फिलोक्विनोन। तो ये हो गया क्लासिफिकेशन विटामिनों का। तो विटामिनों का क्लासिफिकेशन नौ प्रकार के vitamin तो कैसे हो गए? Water soluble vitamin, और चार प्रकार के vitamin कैसे हो गए? Fat soluble vitamin. अब इन vitamin के बारे में हम one by deeply one by one detail में स्टडी करेंगे। अब सबसे पहले देखते हैं water soluble vitamins में, और water soluble vitamins में जो सबसे पहला vitamin है वो है vitamin बी वन, यानी जिसका chemical नाम है थायमिन। अब देखो vitamin बी वन क्या है, बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म। यदि इसकी बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म देखें तो वो क्या है? थाय-, थायमिन पायरोफॉस्फेट, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं टीपीपी। अब ये बायोलॉजिकल एक्टिव फॉर्म क्या होती है? अब जैसे कोई भी vitamin होता है वो उसी फॉर्म में अपना बायोलॉजिकली फंक्शन नहीं करता है। अब वो जिस फॉर्म में अपना बायोलॉजिकली एक्टिव रहता है या फंक्शन करता है उसको क्या बोलते हैं? बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म। तो बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म थायमिन की क्या हो गई, यानी vitamin बी वन की बायोलॉजिकली फॉर्म एक्टिव फॉर्म क्या हो गई? Thiamine pyrophosphate. Thiamine pyrophosphate serve as coenzyme in oxidative decarboxylation of alpha keto acid. ये जो अल्फा कीटो एसिड जिसको हम पायरुवेट भी बोलते हैं, जब इसका ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होता है तो वहां पर ये टीपीपी क्या करता है? कोएंजाइम के रूप में फंक्शन करता है। नेक्स्ट है डेफिशिएंसी, यानी vitamin बी वन की कमी के कारण कौन सी डिजीज हो जाती है। तो vitamin बी वन की कमी के कारण कौन सी डिजीज होती है? Berry berry. तो beri beri syndrome found in areas where polished rice major major diet. जिन इलाकों में जो पॉलिश्ड राइस होता है, पॉलिश किया हुआ चावल ज़्यादा खाया जाता है, यानी उनकी जो मेजर डाइट होती है वो ही होती है, चावल ही होता है, वो भी कैसा होता है? पॉलिश्ड किया हुआ। तो उनकी डाइट में क्या होता जाता है, धीरे धीरे vitamin बी वन की कमी होती जाती है, तो वहाँ पर क्या डिजीज हो जाती है उन लोगों में, क्या हो जाए, बेरी बेरी सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है। तो इस बेरी बेरी में क्या होता है, this symptoms of B one deficiency are many and typically are related to nervous system से रिलेटेड होता है, मस्कुलर मसल से, और गैस्ट्रो इंटेस्टाइन यानी पेट से संबंधित इसमें डिसऑर्डर यानी डिसऑर्डर या सिम्टम्स उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट है इसके सोर्स देखें कि ये vitamin बी वन है कौन से खाद्य पदार्थों में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो जैसे बीफ हो गया, लीवर, ड्राइड मिल्क, नट्स हो गए, ओट्स हो गए, ऑरेंज, पोर्क, एग हो गए, सीड्स हो गए, लेग्यूम, दालें वगैरह, जो मटर है, ईस्ट है, मशरूम वगैरह, इनमें क्या पाया जाता है, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। Foods are also fortified with thiamine. Some foods that are often fortified with B one are rice, pasta, bread, cereals and flour. जो कुछ अनाज वगैरह होते हैं और कुछ खाद्य पदार्थ होते हैं उनमें क्या होता है, ऊपर से बी वन यानी थायमिन एडेड किया जाता है, तो उनको क्या बोलते हैं, फोर्टिफाइड फूड। तो उनमें ऊपर से vitamin बी वन के सोर्सेज ऐड किए जाते हैं, तो इनसे भी हम क्या कर सकते हैं, vitamin बी वन की पूर्ति कर सकते हैं। नेक्स्ट water soluble vitamin है vitamin बी टू, जिसको हम क्या किस नाम से जानते हैं, राइबोफ्लेविन के नाम से। राइबोफ्लेविन की स्ट्रक्चर के बारे में देखें तो इसकी स्ट्रक्चर दो भागों से मिलकर बनी होती है। इसमें एक तो होती है आइसोलेक्सोजिन रिंग और दूसरी होती है राइबोटोल टेल। तो राइबोटोल और आइसोक्सोजिन मिलकर क्या बनाते हैं, राइबोफ्लेविन का निर्माण करते हैं। Riboflavin is constitute of F M N and F A D. F M N यानी फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड एंड एफ ए डी यानी फ्लेविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड। तो राइबोफ्लेविन क्या करता है, एफ एम एन और F A D, F A D के निर्माण में भाग लेता है। F M N, F M N is synthesized after addition of phosphate in riboflavin. अब जो राइबो, जब राइबोफ्लेविन में यदि फॉस्फेट ऐड कर दिया जाए, यदि फॉस्फेट ऐड कर दिया जाए तो किसका निर्माण हो जाता है, एफ एम एन यानी फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड का। यदि एफ एम एन में, जब जो एफ एम एन का निर्माण हो गया उस एफ एम एन में यदि एक ए, उस पर एक ए एम पी का ट्रांसफर हो जाए, ए टी पी से एक ए एम पी का ट्रांसफर हो जाए, तो उसका किसका निर्माण हो जाता है, एफ ए डी का निर्माण हो जाता है, यानी फ्लेविन एडिनिन डाइन्यूक्लियोटाइड का निर्माण हो जाता है। नेक्स्ट है F M N and F A D can accept hydrogen atoms and reduced in F M N H two and F A D H two. ये जो एफ एम एन और एफ ए डी हैं वो क्या करते हैं, हाइड्रोजन एटम्स को एक्सेप्ट कर लेते हैं, उनको ग्राही का कार्य करते हैं और किस में रिड्यूस्ड हो जाते हैं, किस में अपचयित हो जाते हैं, एफ एम एन एच टू या एफ ए डी एच टू में अपचयित हो जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं डेफिशिएंसी। यदि vitamin बी टू की कमी हो जाए तो क्या हो सकता है, this signs and symptoms of riboflavin deficiency also known as ariboflavinosis. तो जब इसकी कमी हो जाती है तो उस सिंड्रोम को बोलते हैं एरिबोफ्लेविनोसिस। इंक्लूड स्किन डिसऑर्डर्स। तो इसके, इसमें क्या होता है, स्किन डिसऑर्डर हो जाते हैं, स्किन में कुछ बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। नेक्स्ट सोर्सेज देखें इसके कि vitamin बी टू कौन कौन से खाद्य पदार्थों में पाया जाता है। तो सोर्सेज हो गए एग्स हो गए, ऑर्गन मीट हो गए जैसे kidney, liver, lean meat, milk, green vegetable also contain riboflavin. Grains and cereals are fortified with riboflavin. जो ग्रेन्स और ग्रेन्स और सेरियल्स होते हैं वो भी क्या, उनमें भी क्या पाया जाता है, राइबोफ्लेविन पाया जाता है। नेक्स्ट water soluble vitamin है vitamin B three. Vitamin B three का जो chemical नेम है उसको क्या कहते हैं, नियासिन। तो नियासिन जिसको हम निकोटिनिक एसिड भी बोलते हैं, नियासिन और nicotinic acid is a substitute pyridine derivative. ये जो नियासिन होता है वो क्या होता है, पिरिडीन का डेरिवेटिव होता है, पिरिडीन के द्वारा नियासिन का निर्माण होता है। Biologically active form is N A D plus and N A D P. इसकी जो बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म होती है, जो मैं पहले बता चुका हूँ बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म क्या होती है, तो बायोलॉजिकल नियासिन यानी बी थ्री की जो नियासिन यानी बी थ्री की जो बायोलॉजिकल एक्टिव फॉर्म होती है वो होती है एन ए डी यानी nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. Next है N A D plus and N A D P plus serve as a coenzyme in oxidation reduction reaction. जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन होती हैं उनमें ये कोएंजाइम के रूप में कार्य करता है एन ए डी और N A D P. Next deficiency. देखो डेफिशिएंसी यदि इसकी कमी हो जाए vitamin बी थ्री की तो कमी के कारण क्या होता है, the most common symptom of niacin deficiency cause pellagra. तो vitamin बी थ्री की कमी के कारण कौन सी डिजीज हो जाती है, पेलेजरा डिजीज। अब देखो इस पेलेजरा डिजीज में क्या हो जाता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। The symptoms of pellagra disease are commonly referred as three Ds. तो इसके जो सिम्टम्स होते हैं, इसके जो लक्षण होते हैं उनको तीन डी कहा जाता है, यानी थ्री डी। तो थ्री डी कौन कौन से हो गए, फर्स्ट डी हो गया इसका डर्मेटाइटिस। डर्मेटाइटिस में क्या होता है, उसकी स्किन सनलाइट के प्रति काफी सेंसिटिव हो जाती है। दूसरा डी है डायरिया, डायरिया हो जाता है। डेमेंशिया यानी पागलपन हो जाता है। और लास्ट में यदि इनका इलाज नहीं किया जाए तो लास्ट सिम्टम, लास्ट डी और उत्पन्न हो जाता है। तो लास्ट डी क्या होता है, डेथ। यदि समय पर इलाज नहीं किया गया है तो डेथ हो सकती है। तो पेलेजरा से यदि पेलेजरा का समय पर इलाज नहीं किया जाता है तो डेथ हो सकती है। सोर्सेज, सोर्सेज देखें कहाँ कहाँ से vitamin बी थ्री हमें प्राप्त हो सकता है। तो high niacin foods include fish, जैसे मछली हो गई, chicken, turkey, pork, beef, mushroom, brown rice, peanuts, avocado, green pea, इनमें क्या पाया जाता है, प्रचुर मात्रा में vitamin बी थ्री यानी नियासिन पाया जाता है। तो यहाँ पर स्ट्रक्चर देख सकते हो आप नियासिन की, ये स्ट्रक्चर नियासिन के और ये है निकोटिनामाइड की स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट water soluble vitamin है vitamin बी फाइव, जिसको chemical नाम है pantothenic acid. Pantothenic acid is a component of coenzyme A which is responsible for the transfer of acyl group. अब देखो पेंटोथेनिक एसिड क्या है, यहाँ पर ये स्ट्रक्चर देखो, ये स्ट्रक्चर है किसकी, पेंटोथेनिक एसिड। अभी जो पेंटोथेनिक एसिड होता है वो किसका भाग होता है, कोएंजाइम ए का भाग होता है, कोएंजाइम ए। यहाँ पर ये स्ट्रक्चर देखो किसकी है, ये पूरी स्ट्रक्चर है कोएंजाइम ए की। अब इस कोएंजाइम में देखो यहाँ पर जो बीच का पार्ट है वो किसका है, पेंटोथेनिक एसिड का। तो पेंटोथेनिक क्या है, कोएंजाइम का एक भाग है। यदि पेंटोथेनिक एसिड की कमी यानी vitamin बी फाइव की कमी हो जाएगी तो कोएंजाइम ए का निर्माण भी कम हो जाएगा। तो ये जो पेंटोथेनिक एसिड है वो क्या कार्य करता है? ट्रांसफर ऑफ एसाइल ग्रुप। ये किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है? एसिल ग्रुप, एसाइल ग्रुप होते हैं उनके ट्रांसफर के लिए जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट देखें डेफिशिएंसी। यदि vitamin बी फाइव की कमी हो जाए यानी पेंटोथेनिक एसिड की कमी हो जाए तो क्या होता है? Vitamin B five deficiency is rare. ये जो कमी है इसकी बहुत ही रेयर है, दुर्लभ होती है, but may include symptoms such as fatigue, insomnia, depression, irritability, vomiting, stomach pains, burning feet and upper respiratory infection. देखो पहली बात तो इसकी कमी है ना जो बहुत कम पाई जाती है, बहुत ही दुर्लभ होती है, लेकिन फिर भी यदि कई बार इसकी कमी हो जाती है तो जैसे थकान हो गया, डिप्रेशन हो गया, उल्टी वगैरह, पेट में दर्द होना आदि इसके लक्षण हैं। सोर्सेज देखें, सोर्सेज की बात करें तो कौन-कौन से सोर्स हैं जिन, जिनसे हम vitamin बी फाइव की पूर्ति कर सकते हैं। Almost all plant and animal based food contain pantothen, pantothenic acid. देखो सभी प्लांट्स में ये, सभी प्लांट्स और एनिमल फूड में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। Some of the richest dietary sources are beef, chicken, organ meats, whole grains and सब वेजिटेबल। इनमें क्या पाया जाता है? ये रिच यानी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट water soluble vitamin है vitamin बी सिक्स, जिसका chemical नाम है पायरिडॉक्सिन। तो vitamin बी सिक्स देखो क्या है, vitamin B six is a collective term for pyridoxine, pyridoxal and pyridoxamine. देखो यहाँ पर तीन कंपाउंड है जिनके लिए एक कलेक्टिव टर्म लिया जाता है बी सिक्स। तो vitamin बी सिक्स में तीन कंपोनेंट आते हैं, पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सल एंड पायरिडॉक्सिमिन। तो ये स-, तीनों की तीनों क्या है, पिरिडीन के डेरिवेटिव हैं। तो पिरिडीन के द्वारा इनका निर्माण होता है, पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सल और पायरिडॉक्सिमाइन। यहाँ पर स्ट्रक्चर देख सकते हो आप, यह है pyridoxine, pyridoxal and pyridoxamine. All three compound can serve as precursor of biologically active coenzyme pyridoxal phosphate. तो इसका जो बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म होती है वो एक कोएंजाइम होता है, वो क्या है, पायरिडॉक्सिल फॉस्फेट। तो ये तीनों के तीनों कंपाउंड क्या किसमें कन्वर्ट हो सकते हैं, पायरिडॉक्सिल फॉस्फेट। यहाँ पर एक ये स्ट्रक्चर देख सकते हो, ये है पायरिडॉक्सिल फॉस्फेट की स्ट्रक्चर। नेक्स्ट देखो, pyridoxine occurs in plants and pyri-, pyridoxal and pyridoxamine are found in animal food. तो पायरिडॉक्सिन तो किसमें पाया जाता है, प्लांट्स में पाया जाता है, लेकिन जो बाकी के दो कंपोनेंट है वो किसमें पाए जाते हैं, पायरिडॉक्सल और पायरिडॉक्सिन एनिमल फूड्स में पाए जाते हैं। अब देखो इसकी कमी हो जाती है, डेफिशिएंसी हो जाती है तो क्या होता है, deficiencies are rare, इसकी कमी भी क्या होती है, बहुत रेयर होती है, यानी बहुत दुर्लभ होती है। Long term excessive alcohol consumption may eventually results in B six deficiency. यदि कोई व्यक्ति लंबे समय तक शराब का सेवन करता है या अल्कोहल का सेवन करता है तो उसमें भी vitamin बी सिक्स की कमी हो सकती है, जिसके कारण हाइपोथायरॉयडिज्म या diabetes, anaemia, weak immune system यानी इम्यून सिस्टम में कमजोरी आ जाती है। नेक्स्ट इसके सोर्स की बात करें, vitamin बी सिक्स कौन कौन से सोर्स से हमें प्राप्त होता है। चिक पीज हो गए, जैसे चने हो गए, beef liver, yellow fin tuna मछली हो गई, roasted chicken, banana and tofu are good source of vitamin B six. तो इन इन सोर्सेज से हमें vitamin बी सिक्स प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है। नेक्स्ट है vitamin एच और vitamin बी सेवन। देखो vitamin बी सेवन को vitamin एच के नाम से भी जाना जाता है और इसको chemical नाम क्या है, बायोटिन। तो इसको बायोटिन के नाम से भी जाना जाता है। Biotin is biotin is a coenzyme in carboxylation reaction. जो कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन होती हैं बॉडी में तो उनमें ये कोएंजाइम के रूप में कार्य करता है biotin. Biotin bind with the enzyme by an amide linkage. अभी जो कोएंजाइम होता है, कोएंजाइम का मतलब किसी एंजाइम के पास जुड़ेगा। अब जिस एंजाइम से जुड़ता है तो वो कौन से बॉन्ड के द्वारा जुड़ता है, एमाइड लिंकेज के द्वारा जुड़ता है। अब देखो vitamin बी सेवन या बायोटिन की कमी, तो डेफिशिएंसी, देखो इसकी डेफिशिएंसी इंपॉर्टेंट है, इससे काफी बार क्वेश्चन पूछा भी जाता है। तो biotin deficiency doesn't occur naturally because the vitamin is widely distributed in foods. अब देखो इसकी कमी नॉर्मली नहीं होती है, नेचुरली नहीं होती है, क्योंकि लगभग सभी फूड में vitamin बी सेवन या बायोटिन भरपूर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। Consuming raw eggs on a regular basis of an for an extended time cause biotin deficiency because avidin because avidin a glycoprotein present in egg white tightly binds biotin, thus making biotin unavailable for intestinal absorption. देखो क्या होता है, कई व्यक्ति होते हैं जो कच्चे अंडे खाते हैं, तो कच्चे अंडे में क्या होता है, जो कच्चे अंडे का जो सफेद भाग होता है उस सफेद भाग में एक ग्लाइकोप्रोटीन पाई जाती है, उसका नाम है एविडिन प्रोटीन। तो एविडिन, जो एविडिन क्या करती है, करती है जो हमारी आंत में बी सेवन का अब्जॉर्प्शन होता है, यानी उसका अवशोषण होता है, vitamin बी सेवन का अवशोषण होता है, तो उस अवशोषण को रोक देती है। क्यों, कैसे रोक देती है, ये बायोटिन से बाइंड हो जाती है। ये जो एविडिन है बायोटिन से बाइंड हो जाती है और उसके अवशोषण को रोक देती है। जो तो क्या होगा, आप डाइट में तो vitamin बी सेवन खा रहे हो, ले, लेकिन क्या हो रहा है, हमारी आंतों के द्वारा उसका अवशोषण नहीं किया जा रहा। क्यों नहीं किया जा रहा है, क्योंकि हम कच्चे अंडे सेवन कर रहे हैं और कच्चे अंडे सेवन करने से क्या होता है, उसकी जो एग वाइट होता है उसमें एविडिन पाया जाता है और वो एविडिन किससे जुड़ गया, vitamin बी सेवन से, यानी बायोटिन से जुड़ गया, तो उसका अवशोषण कम हो जाएगा, तब उसकी कमी हो सकती है।
Cooking eggs denatures avidin thus impairing its ability to tightly bind biotin. तो क्या होता है, जब अंडे को उबाला जाता है या उसको पकाया जाता है तो पकाने से क्या होता है, उसकी जो एविडीन होती है वो क्या हो जाती है, डीनेचर हो जाती है। तो एविडीन के डीनेचर होने के कारण वो तो, तो एविडीन के डीनेचर होने के कारण वो बायोटीन से बाइंड नहीं हो पाती है। इसीलिए क्या करना चाहिए, हमें कच्चे अंडों का सेवन नहीं करना चाहिए। Biotin deficiency symptoms include hairless skin issues including rash, appearance to cracking the corners of the mouth, dryness of the eyes and appetite loss. अब देखो बायोटीन की कमी हो जाती है तो बायोटीन की कमी के कारण क्या होता है, हेयर लॉस हो जाता है, बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं, स्किन इश्यूज हो जाते हैं जैसे रेशेज वगैरह हो जाते हैं, जो हमारे माउथ का कॉर्नर होता है उसमें दरारें होने लगती हैं, ड्राइनेस ऑफ द आईज, आंखों, आंखों, आंखें ड्राई होने लगती है और एपेटाइट लॉस और भूख की कमी होने लगती है। इसके सोर्स की बात करें तो कौन-कौन से सोर्स में पाया जाता है, तो सोर्स देखें, foods that contain the most biotin include organ meats, egg, fish हो गए, मीट हो गए, seeds, nuts, certain vegetables such as sweet potato यानी शकरकंद में भी ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट water soluble vitamin है vitamin बी नाइन, जिसको हम क्या किसके नाम से जानते हैं, फोलिक एसिड के नाम से भी जानते हैं। Folic acid is composed of a pterin ring attached to a PABA यानी para amino benzoic acid and conjugated with one or more glutamic acid residues. अब ये जो फोलिक एसिड होता है उसमें तीन भाग होते हैं, एक तो होता है टेरिन रिंग, दूसरा हो गया पाबा और तीसरा हो गया ग्लूटामेट या ग्लूटामिक एसिड। तो इसमें ये जो टेरिन रिंग होती है वो पाबा से जुड़ी होती है। पाबा का मतलब पैरा एमिनो बेंजोइक एसिड। जो इस पैरा एमिनो बेंजोइक एसिड से क्या जुड़ा रहता है, एक या एक से अधिक ग्लूटामिक एसिड, ये एक या एक से अधिक ग्लूटामिक एसिड इससे जुड़ा हो सकता है। इसकी जो बायोलॉजिकल एक्टिव फॉर्म होती है वो क्या होती है, T H F, tetrahydrofolic acid. Tetrahydrofolic folic acid की बायोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म होती है। Folic acid plays key role in biosynthesis of amino acid, thymidine and purine. Folic acid क्या करता है, जो एमिनो एसिड, थाइमिडीन और प्यूरिन का निर्माण होता है बॉडी में, तो उसके निर्माण में ये मेन रोल प्ले करता है। अब देखो vitamin बी नाइन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो क्या होता है, a primarily result of folic acid deficiency is megaloblastic anaemia caused by diminished synthesis of purine and thymidine leading to an ability of cells to make DNA and to divide. तो क्या होता है, जब इसकी कमी हो जाती है तो डायरेक्टली हम कह सकते हैं एनीमिया हो जाता है। एनीमिया यानी रक्त की कमी हो जाती है। तो यहाँ पर एक स्पेशल, स्पेशल टाइप की एनीमिया ये मेगलोब्लास्टिक एनीमिया। तो इसमें क्या होता है, जो आरबीसी होती हैं, लाल रक्त कणिकाएं होती हैं, वो बड़े आकार के होने लगती हैं।
तो बड़े आकार की क्यों होने लगती हैं? क्योंकि यहाँ पर क्या हो जाता है, vitamin बी नाइन क्या कार्य करता है, थाइमिडीन और प्यूरिन का निर्माण करता है। तो प्यूरिन और थाइमिडीन का निर्माण नहीं होगा तो डीएनए का निर्माण नहीं होगा, और डीएनए का निर्माण नहीं होगा तो कोशिकाएं विभाजन नहीं कर पाएंगी, कोशिकाएं विभाजन नहीं कर पाएंगी तो नई आरबीसी कोशिकाओं का निर्माण नहीं हो पाएगा, और आरबीसी कोशिकाओं का निर्माण नहीं हो पाएगा तो रक्त की कमी हो जाएगी। नेक्स्ट है सोर्सेज इसके। यदि सोर्सेज की बात करें तो vitamin बी नाइन हमें कौन-कौन से खाद्य पदार्थों से प्राप्त होता है? लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स हो गए जैसे पालक, तो पालक में फोलिक एसिड प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सिट्रस फ्रूट हो गए, कुछ ऑरेंज जूस हो गया, बीन हो गए, ब्रेड हो गए, सेरेल्स अनाज वगैरह, चावल वगैरह, इनमें फोलिक एसिड पाया जाता है। नेक्स्ट water soluble vitamin है vitamin बी ट्वेल्व, जिसको हम कोबालामिन के नाम से भी जानते हैं। अब देखो vitamin बी ट्वेल्व होता है उसकी एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होती है। यदि इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर में दो भाग होते हैं इसकी स्ट्रक्चर के, एक तो कोरिन रिंग हो गई और दूसरा हो गया इसका five six dimethyl benzimidazole ribonucleotide. दूसरा भाग हो गया five six dimethyl benzimidazole ribonucleotide. तो ये इसका दूसरा भाग हो गया। तो ये दो भाग मिलकर क्या बनाते हैं, vitamin B twelve. Corrin ring has cobalt metal ion surrounded by four pyrrole rings. तो कोरिन रिंग में क्या होता है, इसके सेंटर में कोबाल्ट आयन पाया जाता है और कोबाल्ट आयन के चारों तरफ क्या चार पायरोल रिंग पाई जाती है। Next this second component of vitamin B twelve is coordinate with cobalt of corrin ring. इसका जो सेकेंड कंपोनेंट होता है वो क्या है, फाइव सिक्स डाईमिथाइल बेंजीमिडाजोल राइबोन्यूक्लियोटाइड। तो ये क्या होता है, ये भी किससे जुड़ा होता है, सीधा कोबाल्ट से जुड़ा होता है। Several groups like cyanide, hydroxy, methyl, deoxy adenosyl group can also bind to a cobalt ion. अभी जो कोबाल्ट आयन है उसके एक ग्रुप और जुड़ा होता है, वो होता है साइनाइड। अब ये साइनाइड की जगह हाइड्रोक्सी भी हो सकता है, मिथाइल भी हो सकता है, डीऑक्सी एडिनोसाइल भी हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग ही इसका नाम पड़ जाता है। यदि साइनाइड होता है तो इसको कहते हैं साइनोकोबालामिन, यदि हाइड्रोक्सी ग्रुप होता है तो इसको बोलते हैं हाइड्रोक्सी कोबालामिन, यदि मिथाइल होता है तो मिथाइल कोबालामिन, यदि डीऑक्सी एडिनोसाइल होता है तो डीऑक्सी एडिनोसाइल कोबालामिन। तो vitamin बी ट्वेल्व का नाम उसके ग्रुप के आधार पर पड़ता है। तो vitamin बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी यदि हो जाती है तो क्या होता है, may lead to a reduction in healthy red blood cells. तो इसकी कमी के कारण भी क्या हो जाता है, आरबीसी की कमी हो जाती है। तो आरबीसी की कमी हो जाएगी तो उसको क्या बोलते हैं, एनीमिया। तो इसमें जो एनीमिया होता है उसको बोलते हैं पर्नीशियस एनीमिया। तो इस प्रकार के एनीमिया में क्या होता है, रक्त की कमी में क्या होता है, जो स्वस्थ आरबीसी होती है उनका निर्माण नहीं हो पाता और रक्त की कमी हो जाती है। द नर्वस सिस्टम में आल्सो बी अफेक्टेड, इससे के द्वारा नर्वस सिस्टम भी अफेक्ट हो सकता है।
डाइट और सर्टेन मेडिकल कंडीशन में भी द कोज, डाइट में इसकी कमी या कुछ मेडिकल कंडीशन भी इस, इसका कारण हो सकती हैं। Symptoms are rare but can include fatigue, breathlessness, numbness, poor balance and memory trouble. कई भी कभार क्या होता है इसके सिम्टम्स के कारण थकान होना, यदि सांस का उखड़ना, नमनेस यानी सुन्न हो जाना, तो रक्त की कमी के कारण ये सब चीज़ें जैसे मेमोरी, यादाश्त खो जाना, तो ये सभी चीज़ें हो जाती है इसमें। नेक्स्ट सोर्सेज की बात करें तो vitamin बी ट्वेल्व के जो सोर्सेज हैं वो कौन-कौन से हैं। Vitamin B twelve is naturally found in animal products. जो ज़्यादातर क्या होता है एनिमल प्रोडक्ट्स में ही vitamin बी ट्वेल्व पाया जाता है, जैसे फिश हो गई, मीट हो गया, poultry, eggs, milk and milk product में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। Vitamin B twelve is generally not present in plant foods. Plant foods में जनरली नहीं पाया जाता है, बट कुछ फोर्टिफाइड ब्रेकफास्ट होते हैं, सीरियल्स होते हैं जिनमें क्या होता है ये vitamin बी ट्वेल्व पाया जाता है। नेक्स्ट और लास्ट water soluble vitamin है vitamin सी, एस्कॉर्बिक एसिड, जिसका chemical नाम है ascorbic acid. Ascorbic acid is small carbohydrate molecule which acts as strong reducing agent. अभी जो एस्कॉर्बिक अभी जो एस्कॉर्बिक एसिड यानी vitamin सी होता है वो क्या होता है, एक कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल होता है, एक स्मॉल कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल होता है जो कैसे किसके जैसे कार्य करता है, एक रिड्यूसिंग एजेंट की जैसे कार्य करता है, जिस किसका जो क्या करता है, रिडक्शन करता है। Except vitamin C all water soluble vitamin are precursor of coenzyme. देखो हमने जितने भी बी, बी vitamin के प्रकार पढ़े वो सारे के सारे vitamin क्या कर रहे थे, किसी न किसी कोएंजाइम के प्रीकर्सर के रूप में कार्य कर रहे थे। लेकिन जो vitamin सी होता है वो कोएंजाइम का प्रीकर्सर के रूप में कार्य नहीं करता। तो ये vitamin सी क्या है, अपवाद है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा water soluble vitamin होता है जो क्या होता है कोएंजाइम के प्रीकर्सर के रूप में कार्य नहीं करता। तो इसका एक आंसर क्या होगा, vitamin सी, water soluble है लेकिन प्रीकर्सर नहीं है। एस्कॉर्बिक मीन्स एंटी स्कर्बिक, जो इसको टर्म दिया गया है एस्कॉर्बिक, इसका मतलब होता है एंटी स्कर्वी, जिससे स्कर्वी डिजीज को रोकता है। It widely distributed in plants and animals. ये जो vitamin है vitamin सी, ये सभी प्लांट्स और एनिमल्स में पाया जाता है। Vertebrate such as human, certain birds and some fishes unable to synthesize due to lack of enzyme L-gluno gamma lactone oxidase. अब देखो कुछ एनिमल होते हैं जैसे ह्यूमन हो गया, सट कुछ पक्षी हो गए, कुछ मछलियाँ भी होते हैं, जिनमें क्या होता है इस vitamin का निर्माण नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि इनमें किसके कौन से एंजाइम की कमी पाई जाती है, एल ग्लूनो एल L gluno gamma lactone oxidase. तो ये इस एंजाइम की कमी के कारण विटामिन सी का सिंथेसिस नहीं हो पाता। It acts as an important antioxidant. ये कैसे कार्य करता है? एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। देखो एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है, जब हमारी कोशिकाओं में मेटाबॉलिज्म कंप्लीट होता है तो उस दौरान कई रेडिकल्स बनते हैं जो क्या करते हैं, हमारी कोशिकाओं को इनको ही नुकसान पहुंचाने लग जाते हैं, कोशिका झिल्ली को नष्ट करने लग जाते हैं। तो उनको उन, तो उनको कम करने के लिए हमें एंटीऑक्सीडेंट की आवश्यकता होती है, क्योंकि वो ऑक्सीडेंट्स होते हैं तो उनको कम करने के लिए ऑक्सीडेंट की आवश्यकता होती है। तो विटामिन सी क्या करता है, एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट देखते हैं डेफिशिएंसी। डेफिशिएंसी यानी इसकी कमी के कारण क्या होता है, सबको पता है विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी डिजीज हो जाती है। तो स्कर्वी डिजीज में क्या होता है, a disease characterised by sore spongy gums, loose teeth, fragile blood vessels, swollen joints and anaemia. तो इसमें नॉर्मली क्या होता है, जो मसूड़े होते हैं वो सूजने लगते हैं, लूज टीथ जो दांत होते हैं वो ढीले हो जाते हैं, फ्रेजाइल ब्लड वेसल जो हमारी रक्त नलिकाएं हैं वो कमज़ोर होने लगती हैं, स्वोलन जॉइंट जो जोड़ों में सूजन आ जाती है और रक्त की कमी भी हो जाती है। Deficiency of vitamin C can cause defective connective tissue such as collagen. तो इसकी कमी के कारण क्या होता है, जो कोलाजन टिश्यू होता है वो एक कनेक्टिव टिश्यू है, वो भी क्या हो सकता है, डिफेक्टिव हो सकता है। सोर्स, सोर्स देखें तो ये कौन-कौन से पदार्थों में पाया जाता है, तो आंवला विटामिन सी का एक अच्छा प्रचुर सोर्स है। सिट्रस फ्रूट हो गए, ब्रोकली हो गई, ब्रुसेल्स स्प्राउट्स हो गए, कॉलीफ्लावर हो गया जैसे गोभी, ग्रीन एंड रेड पेपर्स जो मिर्च हो गई, हरी और लाल मिर्च हो गई, स्पिनेच पालक हो गया, कैबेज हो गई, और कुछ leafy greens, sweet and white potato जो आलू होता है और शकरकंद होती है उनमें भी क्या पाया जाता है प्रचुर मात्रा में, टोमेटो हो गया, इन सभी में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। तो ये थे water soluble vitamins, तो नो, जो नौ प्रकार के होते हैं। तो आज हमने इनके बारे में डिटेल स्टडी कर ली है। नेक्स्ट Video Lecture में हम स्टडी करेंगे फैट सोल्यूबल vitamins के बारे में। तो आई होप ये Video Lecture आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। यदि अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। यदि ये Video Lecture आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video Lecture में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद।